ये सरकार की संवेदनहीनता है और इससे ज़्यादा संवेदनहीनता कोई नहीं हो सकती है कि 35 दिन के ऊपर व्यापार ठप पड़ा हुआ है और स्थिति ये आ गई है कि अब महाबंद का अभियान चालू हो गया है और सारे व्यापारी इसमें आ गए हैं तो स्थिति कितनी भयावह होगी इसकी आप कल्पना कर लीजिए।
हम्म। हम्म। जी।
जहाँ तक सवाल इस इस बात का है कि जो इन्होंने एक परसेंट टैक्स बढ़ाने की बात की है, जो एक्साइज ड्यूटी, अगर अब तक का व्यापार देख देखा जाए तो कम से कम पचास साठ अरब का नुकसान हुआ है व्यापार होने में।
हम्म। जी। हम्म।
तो एक तरह से ये भारत सरकार को तो क्षति ही हुई है ना, तो इस क्षति को ये कैसे पूरा करेंगे?
हम्म। जी।
और जब वो कह रहे हैं कि हमें टैक्स देने में कोई दिक्कत नहीं है, इंस्पेक्टर राज को ख़त्म किया जाए, तो इंस्पेक्टर राज को ख़त्म करने में आपत्ति क्या है?
हम्म। हम्म। हम्म।
ये समस्या आज की नहीं है, यूपीए की सरकार में भी ये समस्या आई थी, 21 दिन हड़ताल चली थी।
नहीं, आईपी सिंह साहब ने एक बात और कही Omkar Nath Singh जी कि अब उत्तर प्रदेश व्यापार मंडल की तरफ से भी इस हड़ताल में शामिल होने की जो बात कही गई है, तमाम कारोबार बंद होंगे, तो उसका कोई असर नहीं पड़ेगा क्या?
हाँ,
इस बात की चिंता सरकार को नहीं है?
नहीं, उसको बताया मैंने क्या कहा, मैंने कहा ना सरकार की संवेदनहीनता की पराकाष्ठा है। और जब ये इतने क्या कहते हैं संवेदनहीन हो गए हैं तो इनको किसी की चिंता नहीं है, इनकी सरकार बन गई है, पाँच साल इनको चलाना है, क्योंकि अरुण जेटली जी तो जीत के आए नहीं है, तो वो क्या जाने दर्द कि चुनाव कैसे लड़ा जाता है।
जी। हम्म। जी।
तो वो वो क्या कहते हैं राज्यसभा में आके उनको मालूम है जब तक सरकार रहेगी वो वित्त मंत्री बने रहेंगे, प्रधानमंत्री की उनके ऊपर कृपा है, तो वो जो चाहेंगे उस तरह से वो चलाना चाह रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अब तो बाद में पता चलेगा कि जब स्थिति क्या होगी, जब सर्राफा व्यापारियों की इनको आवश्यकता नहीं है, व्यापारियों की इनको आवश्यकता नहीं है, वो सारे के सारे सर्राफा व्यापारियों के समर्थन में खड़े हैं, तो आप जब इसी तरह से फिर आपको सरकारी कर्मचारियों की आवश्यकता नहीं रहेगी, तो जब सबको सबकी आवश्यकता नहीं रहेगी तो एक दिन ये जनता इनको कहेगा कि अब तुम्हारी आवश्यकता नहीं है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
देखिए, हमेशा हर चीज़ को सोच समझ के चलाया जाता है।
जी।
जब ये इस तरह की हरकत करेंगे, आपने देखा बनारस में क्या हुआ, कैदियों ने किस तरह से क्या कहते हैं, जब वहां पर देख लिया कि एकदम जो है भ्रष्टाचार की पराकाष्ठा हो गई है, तो वही कैदी जो पुलिस वालों से, जेलर से मार खाते थे, उल्टे उनको मारने लगे।
हम्म। जी। हम्म।
तो अगर ये नहीं सुधरेंगे तो जनता सड़कों पे निकल आएगी और इनको निकाल के बाहर कर देगी या खुद कब्जा कर लेगी। एकदम एनार्की की स्थिति उन्होंने कर दी है।